So I am back with another video तो आज हम इस वीडियो में compare करने वाले हैं Exo or Apex Turbine और SMK RR Racer Series के बीच में मैं इस वीडियो में इनके features को compare करने वाला हूँ इनके build quality को compare करने वाला हूँ और इनके prices को compare करने वाला हूँ एन इस वीडियो को last से ज़रू देखना है क्योंकि लास में बताऊँगा कि कौन से price range में कौन सा helmet जादा बेटर है तो वीडियो को start करने से पहले अगर आपने अभी तो में चैनल को subscribe ने किया तो subscribe जरू कर देजिए क्योंकि इस चैनल में bikes related and bike accessories related videos लाते रहा था जो आपके feature में कभी ने कभी तो काम आजाएगा तो फर्स बात करते हैं इनके features के बार में तो इन दोनों helmets में anti-fog visor आता है एक में आता है anti-fog visor और एक में आता है anti-fog visor pinlock technology के साथ जो original pinlock है तो दोनों में difference इतना ही है कि एक में pinlock आता है और एक में anti-fog normal आता है जो sticker type को होता है उसको चिपकाया जाता है just key difference है but दोनों same काम करते है and मुझे दोनों में कोई फर्ट की नजर नहीं आया दोनों exactly same काम करते है दोनों के अंतर ड़ जाता है दोनों fork resistant है और उस particular place में वो लोग fork जमने नहीं देते है तो anti-fog visor का feature इन दोनों helmet में है तो next बात करते है इनके buckles here तो जो SM के है उसमें आता है quick release buckle and जो exhort है इसमें आता है dealing buckle तो जो dealing होता है वो जादा safe होता है because वो easily निकलता नहीं है और वो safety जाना प्रवाइड करता है इसलिए क्योंकि अगरको accident भी हो तब वो quickly निकल की नहीं आता है वो extra safety देता है जब भी आपको accident या कुछ भी situation हो तो वो easily आपके head से निकलता नहीं है आपको head के safety पूरी अच्छे से देता है बट जो slider है वो एक time के बाद थोड़ा slippery हो जाता है और वो quickly release हो जाता है बस slider day-to-day life के users के लिए बहुत बेटर है क्योंकि इसमें आपको quick release and quick attach वाला feature मिलता है जिससे आपके लिए बहुत convenient होता है helmet को use करना तो third बात करते है air vent के बारे में तो इन दोनों हेल्स में air vents आते है जो XOR है उसमें तीन air vent आते है बट जो SMK है उसमें बस दो air vent आते है तो SMK यह जगा में थोड़ा सा weak है क्योंकि उसमें बस दो यह air vent है तो air ventilation बहुत कम होता है helmet के अंदर बट XOR में जो air ventilation होता है वो जादा होता है बिकोज वहाँ पर तीन ventilation है और साथ में इन दोनों में dual wiser आता है तो summertime में या फिर दिन में बाइक चिलाना बहुत easy हो जाता है और convenient हो जाता है बिकोज अंदर ही black wiser भी होता है और बाहर इक white wiser होता है तो सुभे और राथ तोनों टाइम में आप बाइक चिलाने के लिए बहुत easy होता है और दोनों helmet में Bluetooth connectivity आता है तो दोनों helmet को आप Bluetooth intercom के सा connect कर सकते हैं बट जो SMK उसमें अलग से एक place आते है उसको आप clip करके खोल सकते है और खोल के वहाँ अपना Bluetooth intercom स्कूर करके लगा सकते है तो वह ज्यादा बेटर है विकोज XOR में वैसा कुछ नहीं आता तो अभी हम बात करते हैं इनके build quality के उपर तो जो XOR है वो dot certified है और ECE certified है इसमें यूरोपन certified भी है बट जो SMK है वो बस आउनली European certified है इसे ही certified है तो certified के मामले में XOR helmet ज्यादा बेटर है और build quality भी XOR helmet का थोड़ा ज्यादा अच्छा है क्योंकि जो SMK है उसका build quality थोड़ा सा थिन है उसमें थो थोड़ा thin material उसके गया है तो अभी तो हमने compare कर लिए इनका feature और इनके build quality तो अभी हम बात करते हैं के price के बारे में जो XOR है वो आपको online मिलता है 5000 रुपेज और offline आपको 4000 से 5000 के बीच मिल सकता है जो SMK है वो आपको मिलता है 4350 offline भी और online भी तो अभी बात करते हैं के price के असाब से आपको कौन सा लेना चाहिए अगर price का देखा जाए तो आपको XOR लेना चाहिए क्योंकि 150 रुपेज एक्स्ट्रा देखे आपको SMK से बहुत ज़्यादा अलग-अलग features ज़्यादा features मिल रहे है जैसे कि इसका durability ज़्यादा अच्छा है तो अगर आपको मेरे यह वीडियो पसन आए तो शायद आपको मेरे बाकी वीडियो भी पसन आएंगे जो आप स्क्रीन में आ रहे तो उनको क्लिक करके देखना मत बुलना विकास इसी तरह आपके bite से related और bike accessory से related वीडियो में लाते रहता हूँ आपको मिलता हूँ में नेक्स वीडियो में बबाई